नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल निक ऑडियंस में। और अभी हमारे सामने है न्यू 2024 BYD dolphin. अभी तक आपने BYD seagull को देखा और ये उसी का एक बड़ा अवतार है। ये कार हमें सिंगल चार्ज में रेंज प्रोवाइड करती है 565 किलोमीटर्स की। बहुत ही कमाल के फीचर्स मिल जाते हैं जैसे कि wireless charging, panoramic sunroof, 360 degree camera और भी सेफ्टी और आपको सभी फीचर्स इस कार के अंदर देखने के लिए मिलते हैं। इंटीरियर बहुत ही ज़्यादा नेक्स्ट लेवल इस कार का रहने वाला है। दिखने में भले ही ये कार थोड़ी छोटी सी आपको लग रही हो, लेकिन इसकी लेंथ मैं बता दूं आपको टाटा नेक्सॉन से भी ज़्यादा है और इसके अंदर जो बैटरी पैक इस्तेमाल किया गया है वो हमें नेक्सॉन के अंदर भी देखने के लिए नहीं मिलता है। तो बहुत ही बड़ा कॉम्पिटिशन ये इंडियन मार्केट में क्रिएट करने वाली है। आज हम करेंगे इसका फुल डिटेल रिव्यू, देखेंगे इसकी क्या कुछ लॉन्चिंग डेट रहने वाली है, कितने प्राइस पॉइंट पर इसे इंडिया के अंदर लॉन्च किया जाएगा। तो कुछ भी मिस ना हो इसलिए वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले शुरुआत करते हैं कार के फ्रंट से। तो यहाँ पर देखेंगे एलईडी डीआरएल्स का सेटअप दिया गया है हेडलैम्प्स के नीचे और अपर ग्रिल के नीचे भी। बाकी आपको फ्रंट में एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स मिलते हैं ऑटो हाई बीम के साथ में। सेंटर में BYD का क्रोम में मिल जाता है लोगो, नीचे की तरफ दिया गया है सेंटर में यहाँ पर इसका फ्रंट कैमरा। लोअर बम्पर को देखेंगे तो यहाँ पर थोड़ी सी रेड फिनिश का इस्तेमाल किया गया है, शानदार लुकिंग प्रोवाइड करती है। सामने से कॉम्पैक्ट साइज़ की एक कार लगती है। ये कुछ रहने वाली है कार की साइड प्रोफाइल। यहाँ पर सबसे पहले व्हील्स को देखेंगे, 16 इंचेस के यहाँ पर आपको एलॉय मिलेंगे इसके बेस वेरिएंट से, और बेस से एक ऊपर वेरिएंट जाते ही आपको 17 इंचेस के यहाँ पर व्हील मिलने वाले हैं। इंडिकेटर की प्लेसमेंट आपको साइड मिरर पर ही मिलने वाली है। बॉडी कलर्ड में यहाँ पर इसके साइड मिरर्स मिलेंगे आपको, लेन वॉच कैमरा और ब्लाइंड स्पॉट डिटेक्शन मिरर यहाँ पर दिए गए हैं। ओवरऑल कार की साइड प्रोफाइल अगर आप देखते हैं तो आपको कहीं से भी ऐसा नहीं लगेगा कि ये कोई हैचबैक कार है। एक आपको पूरी तरह से एमपीवी कार वाली ये फील देने वाली है। उसके बाद में डायमेंशन भी कार की कमाल की है, तो आपको ऐसी फील मिलनी लाजमी है। कार की ओवरऑल लेंथ रहने वाली है बयालीस सौ नब्बे एम की, विड्थ मिलती है सत्रह सौ सत्तर एम की और हाइट यहाँ पर दी गई है पंद्रह सौ सत्तर एम की। फ्रंट में हमें सभी वेरिएंट्स के अंदर सस्पेंशन मिलते हैं मैकफर्सन के। इसके अलावा रियर में अगर आप बेस वेरिएंट लेते हैं तो टोरिजन बीम आपको सस्पेंशन मिलेंगे। बेस से एक ऊपर जाते ही आपको मल्टी लिंक सस्पेंशन मिलने वाले हैं। कार की रियर प्रोफाइल एक बार चेकआउट करेंगे तो ये कुछ रहने वाली है कार की रियर प्रोफाइल। बहुत ही अमेजिंग से यहाँ पर कनेक्टिंग आपको टेल लैंप्स मिलने वाले हैं। देख सकते हैं किस तरीके का डिजाइन रहने वाला है, बिल्कुल ही यूनिक। और इसी के अंदर यहाँ पर बिल्ड योर ड्रीम की बैचिंग आपको मिल जाती है। इसके अलावा रियर में आपको हाई माउंट स्पॉट लैंप मिल जाता है, डिफोगर है, वाइपर की कोई भी प्लेसमेंट नहीं है। ऊपर की तरफ शार्क फिन एंटीना मिल जाता है, रियर पार्किंग सेंसर्स हैं। नीचे लोअर बम्पर पर देखेंगे तो यहाँ पर रिफ्लेक्टर्स और वही रेड क्लिप्स का इस्तेमाल किया गया है। पावर टेलगेट आपको इस कार में नहीं मिलता है, लेकिन यहाँ पर रियर पार्किंग कैमरा ज़रूर मिल जाता है। आपको बता दूं इस कार में ओवरऑल हमें चार वेरिएंट्स देखने के लिए मिलेंगे। सबसे बेस वेरिएंट है एक्टिव, उसके बाद बूस्ट, उसके बाद कंफर्ट और उसके बाद डिज़ाइन। शुरू के दो वेरिएंट्स में आपको एक तरह का बैटरी पैक देखने के लिए मिलेगा और बाकी के दो वेरिएंट्स में आपको डिफरेंट बैटरी पैक दिया गया है। तो एक बार चलते हैं पहले स्पेसिफिकेशंस की तरफ, उसके बाद चलेंगे कार के इंटीरियर पर। सबसे पहले बात कर लेते हैं बैटरी और रेंज के बारे में। तो आपको बेस और सेकंड बेस वेरिएंट के अंदर 44.9 किलोवाट आवर का lithium ion ferrophosphate battery pack देखने के लिए मिलेगा, जिसके साथ में आपको ये वाले वेरिएंट्स रेंज प्रोवाइड करते हैं 340 किलोमीटर्स की सिंगल चार्ज में और चार्ज होने में ये सात घंटे का टाइम लेते हैं अगर आप एसी चार्जर से चार्ज करते हैं। इसके अलावा डीसी से करते हैं तो सिर्फ बयालीस मिनट में जीरो से हंड्रेड परसेंट ये चार्ज हो जाते हैं। बात करें पावर और टॉप स्पीड के बारे में तो पावर में मिलती है 130 किलोवाट की और टॉर्क यहाँ पर दिया गया है 180 न्यूटन मीटर का। टॉप स्पीड मिलती है 150 किलोमीटर पर आवर की। बढ़े अपने दूसरे बैटरी पैक की तरफ तो यहाँ पर हमें ऑफर किया गया है 60.4 किलोवाट आवर का lithium ion ferrophosphate battery pack, जो कि हमें सेकंड टॉप और टॉप वेरिएंट के अंदर ही मिलने वाला है। इसके साथ में हमें रेंज प्रोवाइड करती है ये कार 565 किलोमीटर्स की सिंगल चार्ज में और छः घंटे में जीरो से हंड्रेड परसेंट चार्ज हो जाती है एसी करंट के साथ में। और अगर आप डीसी से करते हैं तो वहाँ पर 43 मिनट्स लेती है जीरो से हंड्रेड परसेंट चार्ज होने में। बात करें पावर की तो इस वेरिएंट्स के अंदर आपको पावर भी ज़्यादा देखने को मिलेगी। 150 किलोवाट की पावर और 310 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा। 160 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड हमें मिलने वाली है। कार के अंदर हमें चार वेरिएंट्स मिलते हैं और चारों ही वेरिएंट्स के अंदर परमानेंट मैग्नेट सिंक्रोमस मोटर यहाँ पर इस्तेमाल की गई है। पावर रेशियो में डिफरेंट है, लेकिन मैं आपको बता दूं कि बेस वेरिएंट से ही आपको इतने सारे फीचर्स मिल जाते हैं। इंटीरियर में ज़्यादा कुछ चेंज नहीं है, सिर्फ टॉप वेरिएंट में आपको एक्स्ट्रा मिलता है तो पैनोरामिक सनरूफ और वायरलेस चार्जिंग, बाकी इंटीरियर में कोई भी चेंज नहीं है। तो चलिए एक बार चेक कर लेते हैं कार के इंटीरियर को। तो ये कुछ रहने वाला है कार का इंटीरियर। काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम फिनिश और एक आपको स्पोर्टी फिनिश देखने के लिए मिलेगी, जिस तरीके से हमें BYD की सभी कार्स में देखने के लिए मिलती ही है। एसी वेंट्स का डिज़ाइन पहले की तरह ही आपको कुछ इस तरीके का मिलेगा, बहुत ही प्यारा सा लुक प्रोवाइड करता है। यहाँ पर देखेंगे स्टीयरिंग व्हील्स को तो आपको सभी मल्टीमीडिया से जुड़े कंट्रोल्स मिल जाते हैं एमआईडी के लिए। इसके अलावा क्रूज कंट्रोल्स भी आपको इस कार में ऑफर किए गए हैं। थ्री स्पोक स्टीयरिंग व्हील है, सेंटर में BYD का लोगो मिल जाता है। फाइव इंचेस का TFT full LCD instrument panel यहाँ पर दिया गया है, जिसके अंदर हमें सभी इन्फॉर्मेशंस मिल जाती हैं, सभी ड्राइविंग मोड्स मिलते हैं, इको, नॉर्मल और स्पोर्ट्स। इसके अलावा सबसे अमेजिंग चीज़ जो BYD की कार्स में हमें ज़्यादातर देखने के लिए मिलती है वो है इसके इंफोटेनमेंट सिस्टम में। यहाँ पर 12.8 इंचेस का इलेक्ट्रिक रोटेटेबल टच स्क्रीन दिया गया है, जिसे आप लैंडस्केप और पोर्ट्रेट किसी में भी रोटेट कर सकते हैं। सिक्स स्पीकर का ऑडियो सिस्टम मिलता है आपको top and second top variant में, और base variant second base variant के अंदर हमें फोर स्पीकर का ऑडियो सिस्टम मिलेगा। इंफोटेनमेंट सिस्टम के नीचे देखेंगे तो यहाँ पर आपको ड्राइव, न्यूट्रल और रिवर्स मोड में स्विच करने के लिए कंट्रोल मिल जाते हैं। बाकी छुटपुट कंट्रोल्स यहाँ डायल्स के रूप में दिए गए हैं, जो कि आपको एसी वेंट्स, हैजार्ड और बाकी कुछ कंट्रोल्स मिल जाते हैं। यहाँ पर नीचे की तरफ आपको वायरलेस चार्जिंग भी मिल जाती है, दो कप होल्डर्स दिए गए हैं। इसके अलावा आपको auto hold, electronic parking brake, इसके अलावा ट्रैक्शन कंट्रोल के लिए यहाँ पर डायल्स दिए गए हैं। बात करें कार की सेफ्टी के बारे में तो फाइव एयर बैग्स आपको बेस वेरिएंट से ही मिलेंगे। इंटेलिजेंस पावर ब्रेक सिस्टम दिया गया है, इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी कंट्रोल सिस्टम यहाँ पर आपको मिल जाता है, ऑटो होल्ड है, ट्रैक्शन कंट्रोल है, electronic brake distribution, 360 degree camera, इसी के साथ टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम भी हमें इस कार में ऑफर किया जाता है। बात करें ड्राइविंग असिस्टेंस फीचर्स की तो हमें इस कार के अंदर cruise controls, traffic alert, blind spot mirror, emergency lane keep assist, collision warning, auto emergency braking, lane departure warning जैसे शानदार फीचर्स भी मिल जाते हैं। के इंटीरियर को अगर आप देखते हैं तो यहाँ पर आपको काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लग्जरी के साथ में एक स्पोर्टी फिनिश भी फील होगी। इसके अलावा अगर आप टच एलिमेंट्स देखते हैं तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा फिट एंड फिनिश का ख्याल रखा गया है। स्पोर्टी टाइप की यहाँ पर सीट है। चलें अगर हम इसकी सेकंड रो की तरफ तो यहाँ पर थ्री एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाते हैं। नीचे की तरफ आपको कोई भी हम्प नहीं मिलता, तो तीन पैसेंजर आराम से बैठ सकते हैं, लेकिन रियर में आपको कोई भी एसी वेंट्स नहीं मिलने वाले हैं। बात करें बूट स्पेस की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इतना कुछ आपको बूट स्पेस यहाँ पर मिलने वाला है। 325 लीटर्स का बूट स्पेस हमें इस कार में ऑफर किया गया है, जो कि नॉर्मल है, इतना ज़्यादा भी नहीं इतना कम भी नहीं। अच्छा खासा स्पेस आगे फर्स्ट और सेकंड रो में मिल जाता है, तो बूट स्पेस थोड़ा सा आपको कॉम्प्रोमाइज़ करना ही पड़ेगा। बाकी अब बात कर लेते हैं इस कार के प्राइस के बारे में। तो बेस वेरिएंट जैसे कि मैंने बताया एक्टिव और बूस्ट, जिनके अंदर हमें बैटरी पैक और रेंज थोड़ी सी कम देखने के लिए मिलती है, उनके बेस वेरिएंट के प्राइस शुरू हो जाएंगे मात्र बारह लाख रुपए एक्स शोरूम से। और बात करें टॉप एंड वेरिएंट की तो वहाँ पर आपको सोलह लाख रुपए एक्स शोरूम प्राइस कोस्ट करने वाली है। अब बात करते हैं लॉन्चिंग डेट के बारे में तो BYD एक चाइनीज़ ब्रांड है। इसके बाद में BYD Atto three को आपने देखा जो इंडिया के अंदर अभी आती है, एक प्रीमियम लग्जरी electric car है, लेकिन उसकी भी सेल्स कुछ ज़्यादा अच्छी नहीं है, तो हो सकता है कि इस कार को इंडिया के अंदर लॉन्च करने में BYD थोड़ा सा ज़्यादा टाइम ले। अभी तक BYD की तरफ से कोई भी डेट अनाउंस नहीं हुई है। बाकी ये कार आपको कैसी लगी इसके बारे में आप क्या सोचते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें, और इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और प्रेस कर दें बेल आइकन को।